नमस्कार किसान भाइयों, Technical Kheti में आपका स्वागत है। जैसे आप जानते हैं मैं टीटू कुमार। तो आज मैं आया हूँ यहाँ बिजनौर आदर्श नर्सरी पर। तो इन्होंने पौधे लगाए हुए हैं केले के। आप देख रहे हैं गेल, और हाइट भी पौधे की ज़्यादा है नहीं। देखिए मतलब ये मैं हाथ पहुँचा सकता हूँ घेल के ऊपर तक, बिल्कुल ज़्यादा हाइट नहीं है मेरी, ज़्यादा हाइट नहीं है मेरी, पाँच फुट हाइट ही है बस। तो आप देखिए इसमें मतलब काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। इनकी रस्सी बांध रखी है जिससे कि पौधे ये पौधे गिर ना जाएँ। तो आइए इनसे बात कराते हैं कि कितनी लागत आती है प्रति एकड़ और किसान भाई मतलब कितनी इनकम ले सकते हैं इससे ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये काफ़ी अच्छी नॉलेज है इन्हें, और काफ़ी किसानों को करवाते भी हैं ये, ये पौधे भी अवेलेबल करवाते हैं। मतलब पौधे तो काफ़ी जगह भेजते हैं यहाँ से, जीना इनका टिश्यू कल्चर का। ठीक है, तो इनसे बात कराते हैं। हाँ जी भाई साहब, पहले आप अपना इंट्रोडक्शन दीजिए।
जी नमस्कार जी, मेरा नाम मनोज चौहान है। मेरे गांव का नाम उदयपुर, ब्लॉक अफजलगढ़, जिला बिजनौर, उत्तर प्रदेश।
जी तो किसान भाइयों को ये बताइए कि अगर हम प्रति एकड़ इसको लगाते हैं केले को, तो इसमें ये बताइए पौधे कितने लगते हैं,
जी एक एकड़ में लगभग बारह सौ से साढ़े बारह सौ पौधे लगते हैं और ये छः बाई छः पर इसको लगाना चाहिए।
कितने बाई कितने पे?
इसका उचित मानक ये है।
अच्छा, इसकी टाइमिंग क्या होती है लगाने की?
इसकी टाइमिंग जो सही टाइम है इसका वो है पंद्रह जून से पंद्रह जुलाई का, और इसको उस जून से पहले पहले खेत को तीन चार बार गहरी जुताई करके जोत के छोड़ देना चाहिए।
हम्म हम्म
फिर बेड बनाने चाहिए।
हम्म
बेड की जो ऊंचाई है वो चार से पाँच इंच और दो से ढाई फीट चौड़ा होना चाहिए बेड।
तो उसमें उर्वरक का इस्तेमाल पहले ही करें कि बाद में भी कर सकते हैं?
पहले करना चाहिए, पहले भी अगर करेंगे तो
तो एक एकड़ में कितना मतलब उर्वरक डालें शुरू में, अगर जैसे मतलब?
उसमें गोबर की खाद लगभग चार से पाँच ट्राली गोबर की खाद डाल देनी चाहिए और उसको अच्छे से मिक्स करें, जुताई करके उसको फिर उसका बेड बनाएं, फिर उसमें पौधे को रोपित करें छः बाई छः फीट के।
जी। तो इसमें इसे खड्डे में रखते हैं कि ऐसे ही रखते हैं ओपन ही बेड पे?
नहीं, गड्ढा खोदना पड़ता है।
अच्छा, पानी कितने दिन के अंतराल पे ऐसे ही देते हैं पौधों को या फ्लड से देते हैं?
पानी इसको दोनों तरह से दे सकते हैं, फ्लड से भी दे सकते हैं और ड्रिप द्वारा भी दे सकते हैं।
जी जी जी
हाँ, वो सब कुछ खेत पर निर्भर करता है और किसान की कैपेसिटी के ऊपर कि वो उसके पास ड्रिप का सिस्टम है तो वो ड्रिप द्वारा कर सकता है और नहीं है तो वो फ्लड भी दे सकता है।
जी जी जी
क्योंकि बेड पर लगाने से फ़ायदे ये होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं ये दोनों साइड बेड बना हुआ है और इसमें पौधे लगे हुए हैं, तो बीच में पानी भर दो और छोड़ दो, बंद रहने दो, आराम से इसका जो बेड है वो नमी बनी रहेगी।
हम्म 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 हम्म
पौधे को नमी ही चाहिए, ना कि भरा हुआ पानी।
जी
जिन खेतों में पानी भरा रहता है उन खेतों में केला खेती नहीं करनी चाहिए,
जी। हाँ, ज़्यादा मतलब कंटिन्यू भरा रहा है उनमें नहीं करना चाहिए, जो पानी ठहरता हो।
उनमें नहीं करनी। एक हाँ, जैसे चिकनी मिट्टी का खेत होता है उसमें इसको न लगाएं, या ऐसे खेत में ना लगाएं जो बिल्कुल रेत वाला खेत हो,
हाँ जी हाँ जी। अच्छा, ज़्यादा रेतीले खेत में नहीं लगना चाहिए।
नहीं लगाना चाहिए।
तो
पानी की व्यवस्था होनी चाहिए और पानी निकलने की भी व्यवस्था होनी चाहिए।
तो किसान भाइयों को ये बताएं, जैसे जी नाइन टिश्यू कल्चर का है, काफ़ी नाम मैंने भी सुना है इसका, तो ये बताइए कि हार्वेस्टिंग इसकी कितने दिन में हो जाती है लगाने के बाद?
जी। हार्वेस्टिंग लगने के बाद लगभग एक साल ग्यारह महीने और बारह महीने में इसमें फल निकल जाता है, फूल फ्लावरिंग हो जाती है।
मतलब अच्छे है,
वो फ्लावरिंग होने के तीन महीना और इसको फल को पूरा होने में लगता है।
मतलब हार्वेस्टिंग ये मानो चौदह से पंद्रह महीने लगते हैं, चौदह से पंद्रह पूरा खेत मतलब निकल जाता है।
हाँ जी, हाँ जी, चौदह से पंद्रह महीने में पूरा खेत निकल जाता है।
और इसको ऐसा कह जैसे ऐसे भी बोलते हैं कि जैसे भाई ये हमने केला हमारा हो गया, इसको काट दें तो फिर ये कितने साल तक चल जाता है ऐसे?
देखो, केला एक ऐसी प्रजाति है कि जो फल लगातार देती रहेगी, लेकिन अपने इस उत्तर भारत में लगभग लगभग सभी किसान दो बार फसल लेते हैं।
हम्म
एक तो अपनी उसकी हो गई ये जो पौधा हमने लगाया, हाँ, और एक हो गया हमारा जो इसकी पेड़ी रहेगी।
हम्म जो पौधा लगाते हैं, हाँ, पेड़ी।
जैसे ही फल निकलता है, फ्लावरिंग होती है, तो फ्लावरिंग होने पर हम इसका एक छोटा सकर छोड़ देते हैं।
हम्म अच्छा, जैसे ये हैं कल्ले छोटे हुए हैं जी।
हाँ हाँ, इस तरह से छोड़ देते हैं इनको।
अच्छा, हाँ ठीक है।
बाकी उससे पहले जितने भी ये कल्ले निकलेंगे, जो सकर निकलेंगे, वो सब हमें हटाने पड़ेंगे।
हम्म अच्छा, हाँ, क्योंकि ये भोजन ग्रहण करते हैं फिर ये भी
एक स, कुछ ये करते हैं तो फिर ये अच्छा फल नहीं बन पाएगा। देखो इस समय फल की देखो आप,
अच्छा फल नहीं बना। हाँ, लंबाई कम से कम छः से सात इंच के करीब बनी हुई है, आप देख लीजिए।
ये लगभग लगभग मैंने नापा था, लगभग नौ नौ इंच दस दस इंच तक गया है ये।
नौ नौ इंच का के दस दस इंच का केला भी है, बताओ।
हाँ, मैंने नापा था। ऐसा नहीं है कि एक ही बंच है, देखो आगे तक आप देखो
हाँ, काफ़ी है, काफ़ी अच्छा साइज बना हुआ है केले का, बहुत ही बढ़िया साइज है। तो किसान भाइयों को ये बताएं कि एक एकड़ में मतलब लगा लगाएं इनको विद पोट दे के प्राइज के हिसाब से, मतलब कि प्राइस तो खैर थोड़े बहुत कम देते, दो चार रुपये ऊपर नीचे चलते रहते हैं।
इस हिसाब से।
तो मुझे ये बताएं कि एक एकड़ में लागत कितनी आ जाती है किसान भाई की?
एक एकड़ में लागत लगभग सत्तर से अस्सी हजार रुपये आ जाती है। अगर हाँ, अगर किसान सत्तर से अस्सी हजार रुपये लागत फसल को देता है तो इसमें आमदनी रेट अगर सही है
एक एकड़ में? हम्म हम्म कितने रुपए किलो तक का लगभग फिर भी?
सत्रह रुपये, सोलह रुपये, पंद्रह रुपये, चौदह रुपये, तेरह रुपये, अट्ठारह, उन्नीस, बीस रुपये तक भी केला बिक जाता है।
हम्म
इतने रुपए किलो तक केला बिक जाता है।
हम्म हम्म हम्म
तो अगर हम
तो अगर हम अमूमन दस रुपये किलो लगाएं तो कितना औसतन कितना एवरेज एक एक एकड़ में निकल जाता है?
दस रुपये किलो के हिसाब से भी अभी अगर हम इस पे फल की देखते हैं, देखो मैं कैलकुलेशन करके बताता हूँ आपको। इसमें अगर एक पौधे पर फल लगभग तीस किलो आया, तीस गुणा दस रुपये किलो के हिसाब से भी हम करते हैं तो तीन सौ रुपये का एक पौधा हो गया।
हम्म तीन सौ रुपये का हो गया, हाँ जी।
अब बारह सौ पौधे, साढ़े बारह सौ पौधे लगते हैं, तो बारह सौ के हिसाब से भी अगर गुणा हम करते हैं, गुणा तीन सौ के हिसाब से, तो तीन लाख साठ हजार रुपये का माल निकल गया ये दस रुपये के हिसाब से।
हम्म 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 अस्सी अस्सी हज़ार रुपये लागत होगी,
अगर हम अस्सी हजार रुपये लागत होगी, माइनस अस्सी हजार,
तो ये मान लो दो लाख साठ हज़ार रुपये करीब बच जाता है। तो किसान भाइयों को ये बताइए कि भाई इसमें जो जैसे कि और फसलों में बीमारियां होती हैं, तो इसमें बीमारियों का कितने उस तक कंट्रोल, मतलब आदमी अगर किसी की केयर भी कम है तो किस हिसाब से बीमारियों का कैसे केयर करेगा?
हाँ अस्सी के बीमारियों का इसमें जैसे पौधा लगता है शुरू में, जब हम पौधा रोपित करते हैं उस समय इस पर फंगस का अधिक अटैक होता है, क्योंकि पौधा नर्सरी से आता है, नेट हाउस से आता है, जब खुले में लगता है और उस समय गर्मी भी होती है और वर्षा भी पड़ जाती है, तो उसके कारण इसमें फंगस लगती है।
हम्म। जी। हम्म। हाँ, वो टेम्परेचर मेंटेन नहीं कर पाता। जी।
फंगस का हमें ध्यान रखना है, फंगस ना लगे, फंगिसाइड की दवाई करनी है, साथ में कीटनाशक की दवाई करनी है।
जी।
क्या मात्रा रहती है वो सब हम बताते हैं किसानों को, कितनी मात्रा पे ये, कि कब कब स्प्रे हमें करना पड़ता है, फल बनने पर हमें क्या स्प्रे करना है, अच्छी चमक रहे और पौधा स्वस्थ रहे, आने वाले समय में कोई बीमारी ना आए।
जी। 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 हम्म। हम्म।
देखो जैसे कि आप देख रहे हैं इसकी शाइनिंग कितनी अच्छी है, कहीं भी कोई दाग धब्बा नहीं है, बिल्कुल साफ सुथरे।
देखिए जी, शाइनिंग बिल्कुल साफ सुथरा केला है एकदम।
तो इसके लिए समय समय पर हमें स्प्रे का प्रयोग करना पड़ता है और जाड़ों में थोड़ा सा पाले से बचाना पड़ता है, पाले का प्रकोप इस पर होता,
हाँ, स्प्रे का प्रयोग करना पड़ता है। हम्म। तो पाले के पाले से कैसे बचाएंगे? जैसे June July में लगा दो तो पाले का तो उसको सामना करना पड़ता है।
हाँ बिल्कुल सामना करना पड़ता है। और पाले का सामना है तो किसान कोई भी घबराए न, उस पर समय समय पर पानी का शेड्यूल रखें कि पानी निकालते रहें खेत में, और उस पर स्प्रे होता है जैसे एन पी के होता है और भी कुछ फंगिसाइड होती हैं, उसका प्रयोग करें, पाले का कुछ खास असर नहीं हो पाएगा।
हम्म। अच्छा। हम्म। हाँ, पानी का मतलब ध्यान रखें विशेष।
हाँ, पानी का विशेष ध्यान रखना है, कम होगा, क्योंकि देखो केले में हमें पानी का ही विशेष महत्व है।
नमी बनी रहेगी तो उससे पाले का असर कम हो जाएगा। जी।
हाँ, इसमें नमी हमें बराबर बना के रखनी है, क्योंकि जाड़ों में नमी का पता चलता नहीं है, लेकिन अक्सर पौधा पानी मांगता है, तो उस समय हमें विशेष ध्यान रखना है।
बना के रखनी है, हाँ जी। हम्म। पानी मांगता है। चलो जी, धन्यवाद किसान भाइयों। जय हिंद, जय भारत। अगर किसी को पौध चाहिए तो वो संपर्क कर सकते हैं। तो आप अपना कॉन्टैक्ट नंबर बता दीजिए एक बार।
जी हाँ, पौध लेने के लिए आ, मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मेरा mobile number eight nine seven nine one four nine zero six eight. और बात मैं बता दूं कि नवंबर से बुकिंग स्टार्ट हो जाएगी। अभी हमने बुकिंग बंद कर रखी है, नवंबर से बुकिंग हम स्टार्ट कर रहे हैं।
जी।
हाँ, उसके लिए हम तीस परसेंट पेमेंट एडवांस लेते हैं।
ओके, सत्तर परसेंट बाकी बाकी
बाकी हाँ, बाकी जिस दिन पौधा जाएगा उससे पहले क्लियर करना पड़ेगा।
उस दिन। ठीक है, धन्यवाद किसान भाइयों। जय हिंद, जय भारत।